क्या Diabetes में COMA हो सकता है? आंसर इज यस और इससे आप और हम बचा सकते हैं। सबसे पहले Diabetes के पेशेंट्स को sugar रेगुलर चेक करना बहुत जरूरी है। एंड sugar अगर बहुत कम हुई तो COMA हो सकता है, बहुत ज्यादा हुई तो COMA में जा सकते हैं। कारण क्या है? घर में एक sugar मशीन का ना होना। ना जाने कितने पेशेंट्स को मैंने देखा है, हर कोई यही कहता है, सर मेरे बगल में लैब का शॉप है, मैं वहां से करा लेता हूं। सर जी रात के दो बजे या तीन बजे आपको लैब नहीं मिलेगी। आप चाहते हैं कि आपके मरीज, आपके मदर फादर जिनको Diabetes है वो सौ साल तक रहे और कभी भी आईसीयू नहीं पहुंचे, तो घर में ग्लूकोमीटर होना बहुत जरूरी है। S M B G, self monitoring of blood glucose is very essential. कौन सा बेस्ट ग्लूकोमीटर है? जो भी आपको इजीली अवेलेबल हो जाए और जिसकी स्ट्रिप्स आसानी से मिल जाए। बाहर से जो बहुत से लोग मंगाते हैं, सर मेरा लड़का यूएस से भेजेगा, मेरी सिस्टर यूके से भेजेगी, सर जी नहीं जाइए। आज भारत इतना सशक्त है कि यहाँ पे अच्छी टेक्नोलॉजी के साथ अच्छे ग्लूकोमीटर बहुत ही सस्ते रेट में मिलते हैं। बाहर से ग्लूकोमीटर अगर आप लेंगे तो उसके जो रीडिंग्स होंगी वो मिली मोल पे होंगी और स्ट्रिप्स शायद ना मिले। कोई भी ग्लूकोमीटर जो आसानी से अवेलेबल है medical शॉप से ले लीजिए, नहीं तो ऑनलाइन आप उसके लिए रिक्वेस्ट भेज सकते हैं। एंड हाँ, जब कभी भी किसी भी डॉक्टर के पास जाएं तो अपना ग्लूकोमीटर साथ लेकर के जाएं। हॉस्पिटल के ब्लड सैंपल के साथ साथ उसी एक ड्रॉप से आप अपना sugar मशीन में भी sugar को टेस्ट जरूर करें और H B A one C कराना ना भूलें। चार पैरामीटर्स हैं जो कि diabetic पेशेंट्स को ख्याल रखना चाहिए। H B A one C, fasting blood sugar, P P B S and glycemic variability. H B A one C depend करता है आपकी फास्टिंग और पीपीबीएस पर एंड ग्लाइसेमिक वेरिएबिलिटी की सुबह दोपहर शाम रात में कितना आपका sugar फ्लक्चुएशन होता है। Sugar को कंट्रोल में रखिए। खाली पेट 100 से 110 120 के आसपास, भरे पेट 140 से 150 के आसपास। जितना अच्छा सा टाइट कंट्रोल रखेंगे उतना लंबा हंसते खिलखिलाते जिएंगे। आइए let's stay fit by watching HIT. मैं आपका होस्ट और दोस्त डॉक्टर आशीष चौहान अवेलेबल हूं आठ एक शून्य छह एक दो सात चार सात पांच पर। कभी भी किसी भी समय आप व्हाट्सएप पे मुझे कांटेक्ट कर लीजिए। हाँ, अगर आपको कंसल्टेशन लेना है तो उसके लिए नौ double eight five four three nine one seven zero पे तबस्सुम से कांटेक्ट करके आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। अदरवाइज मैं अपोलो हॉस्पिटल सिकंदराबाद में बारह से चार के बाद मिल सकता हूं और Ethers clinic garden towers Masab Tank या फिर live life clinic Nanakramguda.
आपको और मेरे को फिट रहने के लिए डॉक्टर के पास लगातार जाना है। डिले करने से ही आपकी बीमारी बढ़ जाती है। मैं आपकी हेल्प चाहता हूं अपने आईसीयू और इमरजेंसी रूम को खाली देखने के लिए। आपको पता है पेशेंट आईसीयू के कंडीशन के लायक उसकी कंडीशन क्यों होती है? क्योंकि वो हॉस्पिटल या डॉक्टर के पास पहुंचने में देरी करता है। हर एक diabetic को हार्ट अटैक होता है, पैरालिसिस आता है, किडनी फेलियर और ब्लाइंडनेस के साथ साथ पैर काटने तक की नौबत आ जाती है और उसको सिर्फ और सिर्फ एक ग्लूकोमीटर की जरूरत होती है। आइए आने वाले दिनों में जब हम टीचर्स डे मनाएंगे तो अपने टीचर्स को ग्लूकोमीटर गिफ्ट में दें। health चेकअप अपने माँ बाप का और टीचर्स का रेगुलर करवाएं। ये एक आपका और मेरा छोटा सा सलाम है दुनिया के नंबर वन टीचर्स के लिए। और वो नंबर वन टीचर्स कौन है? आपके माँ बाप और आपके अध्यापक जिन्होंने आपको पढ़ाई कराई है। इस टीचर्स डे पे हम अपने गुरु को शत शत नमन करें और उनके sugar को, Diabetes को, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में रखें। Reach out to me before it is too late. I will be there with you to say a big अभिनंदन to all my teachers. Take care, God bless, goodbye, नमस्कार।